हेलो दोस्तों, Vijay Academy में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसा कि अभी हमने साझेदारी पूरा कवर कर लिया है, मतलब मेरे एंड से मुझे लग जितना टॉपिक लग रहे थे साझेदारी में वो पूरे मैंने कवर कर दिए हैं। तो आपको पूरा साझेदारी कवर हो गया है। मुझे ऐसा लगा कि आपको एक बार साझेदारी के मूल्यांकन की विधियां, क्योंकि इस पर एग्जामिनर प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ सकता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि एग्जामिनर औसत लाभ विधि और जो अधिलाभ विधि है वो और पूंजीकरण विधि है, ये तीन विधि हैं जिनसे एग्जामिनर आपसे एग्जाम में एक प्रैक्टिकल छोटा सा क्वेश्चन बना करके एक मार्क्स के लिए पूछ सकता है। तो मुझे और मुझे ऐसा लगा कि आपको इसमें दिक्कत ना आए, तो इसलिए मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ, ये क्या करूंगा मैं इस वीडियो में एक बार हम क्या किसको कवर कर लेंगे, इन विधियों को पुनः वापस से, ताकि आपको इसमें फिर कोई प्रॉब्लम ना रहे। ठीक है, तो मैंने ये सोचा है कि एक वीडियो में, पिछली वीडियो जब मैंने बनाई थी ख्याति के मूल्यांकन की विधियां, तो उसमें ऑलमोस्ट मैंने सारी जो है विधियां कवर कर ली थी, वो आपने देखा होगा। उसमें मैंने ये आपको प्रैक्टिकल सॉल्व कराया था, ठीक है। उसके बाद मैंने सब चीज़ें बताई थी। उसके बाद फिर मैंने ये आपको क्वेश्चन सॉल्व कराया था, हमने करा था क्लास में ही, सुपर प्रॉफिट बेसिस मतलब अधिलाभ विधि जिसे कहा जाता है, ये मैंने पूरा आपको समझाया था उस उन क्लासों में। साथ ही साथ ही एग्जाम्पल दिया था और वर्षों की संख्या खरीदी विधि जो मैंने ये भी बताई थी। इसके बाद मैंने पूंजीकरण विधि भी आपको अच्छे से समझाई थी और वार्षिकी विधि भी उसमें समझाई थी। इस वीडियो का पर्पस बनाने का ये है कि आपको ये जो भी विधियां हैं इनमें कंफ्यूजन ना रहे। तो कंफ्यूजन को दूर करने के लिए एक तो मैं क्या करने वाला हूं कि ये सारी जो भी मुझे लग रहा है कि जिनसे कैपिटल प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपसे बन सकता है वो आपको पूरा मैं बताने वाला हूं। मतलब हम क्या करेंगे, उनको पूरा कवर करेंगे, ठीक है। पहला ये, दूसरा ये कि उनको कवर करेंगे और मैं क्या कर रहा हूं आपके लिए एक वीडियो जो लेकर के आऊंगा, ये जो वीडियो आप देखेंगे इसमें क्या करेंगे, हम औसत लाभ विधि ही कवर करेंगे बस, ठीक है। औसत लाभ विधि का वीडियो दूंगा, इसके बाद ही मैं क्या करूंगा आपको अधिलाभ विधि का वीडियो दूंगा और इसके बाद मैं आपको दूंगा पूंजीकरण विधि का। तो इसके दो तीन फायदे होंगे आपको एग्जाम के टाइम पर कि मान लीजिए आपको केवल किस क्वेश्चन पे डाउट आया, औसत लाभ विधि आपको समझ नहीं आई या आप औसत लाभ विधि आप भूल गए, अभी तो आपको समझ में आ गई पर एग्जाम तक आपने देखते देखते बाकी सारे टॉपिक करते करते आपको औसत लाभ विधि में कंफ्यूजन आ गया कि सर ये वाली विधि मेरे को भूल गई हूँ या मुझे याद नहीं आ रही है। तो आप क्या करेंगे, ये वीडियो खोलेंगे और इसमें आपको क्या हो जाएगा, औसत लाभ विधि का क्वेश्चन आप इससे देख करके वापस से अपना कंसेप्ट वापस से रिवाइज कर लेंगे। ऐसे ही मैं क्या करूंगा, अधिलाभ विधि पर एक क्वेश्चन, एक वीडियो बना दूंगा। मतलब ये वीडियो हम इतना शॉर्ट रखेंगे जिसमें केवल सुपर प्रॉफिट बेसिस मेथड को ही डिस्कस करूंगा।
और इसके बाद में पूंजीकरण विधि, जो तीसरी मेथड जिससे मुझे लगता है कि क्वेश्चन पूछेगा एग्जामिनर, वो मेथड को मैं फॉलो कर, वो मेथड को मैं ले लूंगा और उस पर एक वीडियो बना दूंगा। तो ऐसे करके मैं आपको तीन वीडियो दूंगा, जिनका ज़्यादा हम कोशिश करेंगे कि उनको मैं ज़्यादा टाइम ना लूँ, क्योंकि मैंने पहले आपको बता रखा है, अच्छे से समझाया था, बट मुझे ऐसा लगा कि बच्चों को इसमें डाउट ना आए, मतलब आपका कंसेप्ट और ग्रिप हो जाए, क्योंकि डाउट तो उस बार भी नहीं थे, पर मैं चाह रहा हूँ कि आपके कंसेप्ट इतने अच्छे हो जाएं कि आप एग्जाम में इन पर क्वेश्चन आए तो एक बार में ही ये क्वेश्चन आप सही कर लें, ठीक है, और पहले ही शॉर्ट में आपका क्वेश्चन हो जाए। तो देखिए औसत लाभ विधि का मतलब क्या होता है? औसत लाभ विधि का मतलब ये होता है कि एवरेज प्रॉफिट। अब एवरेज प्रॉफिट का ही मतलब क्या होगा? एवरेज, एवरेज का मतलब औसत, जब हम बोलते हैं एवरेज, एवरेज का मतलब क्या होता है? एवरेज का मतलब ये होता है कि हम विभिन्न संख्याओं को क्या करते हैं, उसके टोटल से डिवाइड कर देते हैं, वही एवरेज निकलता है। जो टोटल आता है, मतलब जितनी संख्याएं हैं, जैसे मान लीजिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये मान लीजिए छः, तो ये छह संख्याओं का जो टोटल आएगा उसको हम उससे डिवाइड कर देंगे, तो हमारे पास जो वैल्यू आती है वो क्या आती है, इन सब का क्या आती है, एवरेज आती है। यही है। तो ये मेथड क्या बोलती है, ये मेथड बोलती है औसत लाभ विधि, मतलब कैसा प्रॉफिट पर विधि निकल, कैसे प्रॉफिट से गुडविल का कैलकुलेशन किया जा रहा है, औसत मतलब एवरेज प्रॉफिट को लेकर के किसका, एवरेज प्रॉफिट को लेकर के किसका वैल्यूएशन निकाली जा रही है, तो वो निकाली जा रही है ख्याति की, मतलब गुडविल की वैल्यूएशन किसके आधार पर की जा रही है, औसत प्रॉफिट के आधार पर। ये मेथड होती है। मैंने इसकी थ्योरी अभी मैं नहीं पढ़ूंगा, थ्योरी हम स्पीड में पढ़ लेंगे, मैं इसके प्रैक्टिकल आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो एक बार से एकदम स्पीड में हम पढ़ लेते हैं कि देखिए विभिन्न वर्षों के लाभों के आधार पर क्या किया जाता है, औसत ज्ञात किया जाता है। विभिन्न वर्षों के लाभों के आधार पर मतलब क्या, प्रॉफिट के आधार पर। प्रॉफिट मतलब ये कि देखिए एक साल में कितना प्रॉफिट हुआ था, दूसरे साल में कितना प्रॉफिट हुआ था, तीसरे साल में कितना प्रॉफिट हुआ था, चौथे साल में कितना प्रॉफिट हुआ था, पांचवें साल में कितना प्रॉफिट हुआ था और छठे साल में कितना प्रॉफिट हुआ था। इन सब का हम क्या कर रहे हैं, इन सब का हम एवरेज निकाल रहे हैं। तो ये हमारे पास जो प्रॉफिट यहाँ पर जो वैल्यू निकल कर आएगी, ये प्रॉफिट की जो वैल्यू निकल कर आएगी यहाँ पर, वो कैसी प्रॉफिट होगी हमारा, वो प्रॉफिट होगा एवरेज प्रॉफिट, ठीक है। यही ये बोल रहा है। इस मामले में पिछले वर्षों के औसत मुनाफे को किसी भी अपेक्षित के लिए समायोजित किया जाता है और भविष्य में परिवर्तन निर्णय और बातचीत के आधार पर वर्षों की संख्या ज्ञात की जाती है। मतलब ये क्या करते हैं, एक तो हम इसको क्या कर लेते हैं, ये जो प्रॉफिट निकल गया, ये तो प्रॉफिट क्या हो गया, एवरेज प्रॉफिट हो गया, किसी एक साल का प्रॉफिट हो गया। पर हमें ऐसा लगता है कि जो हमारा व्यापार जो बेच रहे हैं हम, वो व्यापार में इस तरह का प्रॉफिट आने वाले चार सालों तक, चार सालों तक तो और इतना अच्छा प्रॉफिट होगा। तो हम क्या करते हैं, वो अपेक्षित आधार पर क्या करते हैं, वही बोलते हैं ना, जब क्वेश्चन में आपको देते हैं कि दो वर्षों के आधार पर, तो वो क्या उन दोनों के बीच में क्या बात हुई है, ये वर्षों की संख्या आधारित हुई है, तो बस उसका दो का हम क्या कर देते हैं, उसमें इंटू कर देते हैं। तो हमारे पास जो वैल्यू निकल के आती है ना, अब ये दो का इंटू करने के बाद इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं गुडविल, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोला जाता है गुडविल। तो ये कैसे निकलती है, ये निकलती है औसत विधि के आधार पर। कैसी, औसत लाभ विधि के आधार पर। ये एग्जांपल मैंने पिछली क्लास में सॉल्व किया हुआ, ये क्वेश्चन मैं वापस सॉल्व कराने के बजाय मैं आपको एक और नया क्वेश्चन सॉल्व करा देता हूँ, तो आपके पास प्रैक्टिस के लिए भी दो क्वेश्चन और हो जाए, एक क्वेश्चन और हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन पिछली क्लास से देखना अच्छे से, वहां से भी करना सॉल्व और फिर यहाँ आना, ठीक है।
या इसको भी देख लोगे तो काम हो जाएगा, पर वो क्वेश्चन की भी आपके पास मार्किंग होनी चाहिए। चलिए तो देखिए औसत लाभ विधि एवरेज प्रॉफिट, तो अब हम मान लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं कि देखिए एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं, एक मिनट एग्जाम्पल ले लेते हैं फटाफट से हम एक, देखिए क्या मानिए ईयर, ईयर दे, ईयर लिख लीजिए आप, ईयर, ईयर लिया, ईयर वन टू और थ्री, ठीक है, तीन साल ले लिया हमने। और क्या ले लेंगे, अब हम ले लेंगे प्रॉफिट, क्या ले लेंगे, प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट ले लिया। अब प्रॉफिट की वैल्यू कितनी लेती है, चलिए ले लीजिए प्रॉफिट की वैल्यू, मान लीजिए फोर्टी एट थाउजेंड, अड़तालीस हजार रुपये हमने प्रॉफिट ले लिया। ये किस साल का प्रॉफिट है, पहले साल का, मतलब जो हमारे जिस एग्जाम्पल में दिया हुआ है उसमें क्या है, पहले साल में कितनी उस फर्म ने कितना प्रॉफिट कमाया, उस फर्म में प्रॉफिट कमाया है अड़तालीस हजार रुपये का। दूसरे साल का प्रॉफिट लिखिए, अब दूसरे साल का प्रॉफिट लिख लीजिए साठ हजार रुपये, कितना लिख लीजिए, साठ हजार रुपये, ठीक है। दूसरे साल उस फर्म में कितना प्रॉफिट कमाया, साठ हजार का। तीसरे साल का प्रॉफिट लिख लीजिए कितना, छत्तीस हजार रुपए का प्रॉफिट, छत्तीस हजार रुपए का प्रॉफिट लिया। तो अब टोटल प्रॉफिट कितना आ गया, बस अब ये क्या आ रहा है, ये प्रॉफिट कौन कौन से साल का आ रहा है कि पहले साल में फर्म ने इतना प्रॉफिट कमाया, दूसरे साल में फर्म ने कितना प्रॉफिट कमाया साठ हजार का, और तीसरे साल में फर्म ने जो प्रॉफिट कमाया है वो कमाया है छत्तीस हजार रुपए का प्रॉफिट। समझ में आई? तो ये क्या हो गई, ये हो गया उस फर्म का तीन सालों का प्रॉफिट। अब क्वेश्चन क्या बोलेगा, क्वेश्चन इसी तरह का एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देगा और बोलेगा कि इसको अगर आप वो रखेंगे तो ये बोल देगा एक फर्म है। देखिए एग्जाम्पल किस तरह का एग्जाम में बनकर आएगा कि एक फर्म है जिसमें ए और बी साझेदार हैं। क्या बोलेंगे, ए और बी साझेदार हैं। अब ख्याति का मूल्यांकन करना होगा तो बस वो क्या बोलते हैं, ए बी साझेदार हैं, उनके प्रॉफिट निम्न प्रकार से दिए गए हैं, जो कि दो वर्षों के मूल्य के, दो वर्षों के क्या बोलेंगे वो, दो वर्षों के मूल्य के आधार पर ख्याति ज्ञात करें, दो वर्षों के गुना के आधार पर ख्याति ज्ञात करें। तो वो क्या दे देंगे, दो वर्षों तीन वर्षों, ऐसा एक फिगर दे देंगे कि दो वर्षों के मूल्य के आधार पर ख्याति ज्ञात करें, टू इयर्स या तीन थ्री इयर्स, ऐसा कोई सा एक फिगर आपको दे देंगे। तो अब आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो क्या करना है, सबसे पहले क्या निकाल लेंगे आप, एवरेज निकालेंगे। तो देखिए एवरेज प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला मैंने दे भी रखा और एवरेज कैसे निकलेगा, जो भी प्रॉफिट है उन सबका टोटल कर लेंगे। तो देखिए अड़तालीस हजार प्लस साठ हजार प्लस छत्तीस हजार और डिवाइडेड बाय क्या होगा, तीन, डिवाइडेड बाय कितना होगा, तीन, डिवाइडेड बाय तीन होगा, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा, एवरेज प्रॉफिट। तो टोटल कितना हो रहा है, देखिए अड़तालीस प्लस साठ तो कितना हो जाएगा, एक लाख आठ हजार, एक लाख आठ हजार में छत्तीस जोड़ देंगे तो चार, छत्तीस जोड़ देंगे, फटाफट से जोड़ दीजिए छत्तीस भी, तो कितना आ जाएगा टोटल। आप टोटल कई बार करा करिए, अपने खुद से करा करिए, ठीक है, कोशिश करा करें कि आप खुद से जोड़ें फटाफट से, क्योंकि वहां पर आपको कैलकुलेटर नहीं मिलेगा। तो कोशिश ये करें कि आपके पास क्या हो, आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन आती हो, है ना। तो इसके लिए क्या करा करें, थोड़ा सा मैथमेटिक्स अपना करा करें, मतलब के प्लस माइनस ये जरूर से करा करें। तो जैसे ही आप करेंगे तो देखिए क्या हो गया, अड़तालीस, एक लाख आठ हजार, एक लाख आठ हजार में जैसे ही हम छत्तीस जोड़ेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, एक लाख चौवालीस हजार रुपये। कितना आ जाएगा हमारे पास? एक लाख चौवालीस हजार रुपये। ठीक है, ये क्या आ गया? ये जो आया है वो टोटल प्रॉफिट आया है। कितने सालों का टोटल प्रॉफिट है? ये तीन सालों का टोटल है। मतलब ये तीनों का अगर हम टोटल करेंगे, ये तीनों का हम टोटल करेंगे तो हमारे पास जो प्रॉफिट आया है वो ये आया है, ये फिगर आया है। तो ये क्या है? ये तीनों सालों का प्रॉफिट है। पर हमको तीनों सालों का चाहिए क्या? नहीं, हमको तो क्या चाहिए? एवरेज प्रॉफिट। क्या चाहिए हमको? एवरेज प्रॉफिट चाहिए। तो बस अब हम क्या ले लेंगे यहाँ पर? एवरेज प्रॉफिट। और जब एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आए तो आपको ये ऐसा लिखना नहीं है एवरेज प्रॉफिट, नहीं, आपको तो क्या करना है, ये सारी डिटेल आपको एग्जाम में नहीं बनानी है। ये तो अभी मैं समझा रहा हूँ, आप घर पे लिखेंगे तो भी आप समझते हुए लिखेंगे, पर एग्जाम में आपका ये फिगर ही आना चाहिए, केवल इतना फिगर, ठीक है, और कुछ नहीं आना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक एक सेकंड काम का है तो हम क्यों लिखें। अब हम क्या करेंगे, तीन से डिवाइड कर देंगे सिंपली, तीन से फटाफट से डिवाइड कर, डिवाइड कर दीजिए। तो देखिए करिए फटाफट से डिवाइड, तो देखिए क्या आ जाएगा आपका। देखिए फटाफट से डिवाइड करिए तीन से, तीन से डिवाइड करिए तो देखिए क्या करेंगे हम, पहले कितनी बार जाएगा बारह, तो चार बार बारह। अब फिर क्या बचा हमारे पास, फिर कितना बचा यहाँ से बारह, दो बचे तो कितने हो गए चौबीस, यहाँ से दो बच गए, बारह तो आ गया और ये बचे कितने दो, तो कितने हो गए ये चौबीस, बारह चार बार से गया, बचे कितने दो, तो इधर आ गया चौबीस, चौबीस कितने, आ, तीन के पहाड़े में चौबीस कितनी बार आता है, तो वो आता है आठ बार। कितनी बार आता है? आठ बार। तो ये अड़तालीस हजार रुपये आया। अब ये अड़तालीस हजार रुपये क्या है, ये है अड़तालीस हजार रुपये हमारा क्या है, एवरेज प्रॉफिट है। क्या है ये हमारा एवरेज प्रॉफिट है। तो ये क्या आ गया हमारा एवरेज प्रॉफिट, कितना आ गया अड़तालीस हजार रुपये। अब अगर हमको एग्जाम में क्वेश्चन दिया रहेगा तो वो देगा कि ख्याति का मूल्य दो वर्षों के मूल्य के आधार पर लिया गया। दो वर्षों के क्या लिखेगा, दो औसत लाभ के दो वर्षों के गुना के आधार पर, दो वर्षों के इस तरह का एक, एक वर्ड देगा और उसमें क्या देगा, दो वर्ष, वर्ष लिखा रहेगा और उसके आगे एक फिगर लिखा देगा। जैसे इसमें क्या दिया है, दो वर्ष तीन वर्ष, तो मान लीजिए हमारे एग्जाम्पल में क्या दिया रहता है कि ख्याति का मूल्यांकन दो वर्षों के गुना के आधार पर किया जाता है। तो हमारे कितने का वेट देना है हमको, टू ईयर, टू का वेट देना है। तो बस अब जो हमारे पास फिगर आएगा ना वो क्या होगी, हमारी गुडविल होगी। वो क्या होगी, हमारी फर्म की गुडविल होगी। और उसका मूल्य कितना होगा, तो देखिए अड़तालीस, एग्जाम में क्वेश्चन में क्या बोल रहा है वो दो वर्षों के मूल्य का आधार पर, तो हम इसमें क्या कर देंगे, दो का इंटू कर देंगे। तो अब ये जो हमारे पास का आंसर आया है, अब ये जो हमारे पास आंसर आया है ये क्या आया है, छियानवे हजार रुपये। ये क्या आया है, ये आई है गुडविल। किसकी गुडविल आई है, ये फर्म की गुडविल आई है। छियानवे हजार रुपये क्या है, ये किसकी गुडविल है, तो ये है फर्म की गुडविल, और फर्म की गुडविल है। और इसकी वैल्यू कैसी है, इसकी वैल्यू फुल है, फुल वैल्यू है। वैल्यू कैसी है, तो वैल्यू अभी जो है दी हुई है छियानवे हजार रुपए, ये फुल वैल्यू है, मतलब हंड्रेड परसेंट वैल्यू कितनी है फर्म की, हंड्रेड परसेंट वैल्यू जो फर्म की गुडविल की है वो कितनी है, छियानवे हजार रुपए। बात समझ में आई, ये गुडविल किसकी है, तो ये गुडविल है फर्म की। काम की बात क्या है, ये गुडविल किसकी है, फर्म की, और उसकी वैल्यू कितनी है, छियानवे हजार रुपए। कैसे निकलेगी ये समझ में आया? एक सिंपल सा एक नंबर में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्यों, क्योंकि इसमें जो कैलकुलेशन है वो एक नंबर के लायक है, उससे ज्यादा की वैल्यू है। पर अगर एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इतना क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछेगा तो इतना पूछ लेगा तो वो आपको एक नंबर फ्री में नहीं दे रहा है, इतने सारे कैलकुलेशन करा रहा है। पहले देखिए वो प्लस करा रहा है, इसमें आप गलती ना कर दें, फिर वो डिवाइड करा रहा है, फिर उसके बाद क्या निकलेगा आपके पास एवरेज प्रॉफिट निकलेगा, और उससे फिर जितने वर्षों का उन्होंने दिया हुआ है, जैसे हमारे एग्जाम्पल में उन्होंने लिया था दो वर्ष, तो हमारी तब जाके क्या निकलेगी, गुडविल निकलेगी। ठीक है, ये समझ में आया। तो ये गुडविल जो भी हमने निकाली वो कैसे निकाली, औसत विधि से। और औसत विधि में भी हमने कैसे निकाली, औसत विधि भी हमने निकाली नॉर्मल, मतलब इसमें क्या लिया हमने, वेट नहीं लिया। वेट वाला मैंने एग्जांपल आपको समझाया था प्रीवियस क्लास में, ये क्लास अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि वापस से समझाऊंगा तो और टाइम लगेगा आपका, तो इसलिए नहीं समझा रहा हूँ। देखिए इसमें हमने क्या दिया था, वेट दिया था। वेट हम कब देते हैं, वेट हम कब देते हैं, मैंने आपको इसका नीचे दिया था, क्या दिया था, वेट हम तब देते हैं जब क्या हो, या तो प्रॉफिट बढ़ रहे हो, मतलब क्या हो, प्रॉफिट कैसे हो रहे हो, लगातार बढ़ रहे हैं, तो हम वेट देते हैं। प्रॉफिट मतलब तब हम क्या होता है, जो हमारा एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए हम क्या देते हैं, वेट देते हैं उस साल के ईयर का। या फिर क्या हो, लगातार प्रॉफिट कैसा हो रहा हो, लगातार प्रॉफिट क्या हो रहा हो, कम हो रहा हो, लगातार प्रॉफिट कम हो रहा हो, मतलब कैसा, दस हजार पहले दस लाख प्रॉफिट था, फिर कैसा हो गया प्रॉफिट बीस लाख हो गया, फिर तीस लाख हो गया, फिर चालीस लाख हो गया, फिर पैंतालीस लाख हो गया, इस तरह का दिया जा रहा है। या पहले क्या था, पहले तो हमारा पचास लाख था, फिर तीस लाख हो गया, फिर फिर बीस लाख हो, पच्चीस लाख हो गया, फिर बीस लाख हो गया, फिर पंद्रह लाख हो गया, ऐसा प्रॉफिट दिया हुआ है। तो देखिए इसमें क्या हो रहा है, एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है, कंपनी का, फर्म का जो प्रॉफिट है वो लगातार क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। इसमें एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है कि फर्म का प्रॉफिट कैसा हो रहा है, लगातार कम हो रहा है। समझ में आई बात? इसमें क्या हो रहा है, लगातार प्रॉफिट बढ़ रहा है और इसमें क्या हो रहा है, लगातार प्रॉफिट कम हो रहा है। तो जब ऐसा ट्रेंड मिले जिसमें क्या हो, लगातार प्रॉफिट बढ़े या तो लगातार प्रॉफिट कम हो, क्या हो, इस प्रकार का ट्रेंड दिया हो जिसमें लगातार प्रॉफिट बढ़े और लगातार प्रॉफिट कम हो, तो हम क्या देते हैं, फिर हम भार देते हैं। किसका भार देते हैं, उस साल का भार देते हैं। क्या देते हैं, भार देते हैं। और हमारा जो एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे वो कैसे निकालते हैं, औसत लाभ और वेटेड एवरेज दे करके हमारा एवरेज निकाला जाता है। बात समझ में आई? कब ये दिया जाएगा भार, जब या तो प्रॉफिट एक जैसा बढ़ते क्रम में हो या प्रॉफिट कैसा हो, एक जैसा गिरते क्रम में हो। मतलब देखिए लगातार गिर रहा है, ऐसा नहीं हुआ कि किसी साल प्रॉफिट बढ़ गया, किसी साल कम हो गया एकदम से, मतलब ऐसा कभी नहीं होगा। कब वेटेड एवरेज नहीं लगाएंगे, कब वेटेड एवरेज नहीं लगाएंगे, मान लीजिए दस बीस तीस, देखिए बढ़ रहा है दस बीस तीस। अब इस साल चौथे साल जो फर्स्ट ईयर है, ये सेकंड ईयर है, थर्ड ईयर है, रुकिए मैं इसको एग्जांपल से यहाँ पर समझा देता हूँ कब ट्रेंड लगता है, तो आपको ये लिख भी लीजिएगा आप कि कब वेटेड एवरेज से निकालेंगे। भारित औसत लाभ विधि, भारित कब लेते हैं, भारित मतलब वेट कब देते हैं अपन एवरेज प्रॉफिट निकालने में, तो भारित कब देते हैं, वेट कब देते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। तो देखिए केस नंबर वन, केस नंबर वन या एग्जाम्पल नंबर वन, देखिए क्या हो रहा है, ये ईयर दे रखा है, ईयर ईयर मैं एक ग्राफ जैसा बना रहा हूँ इसलिए ऐसा ईयर दिया है, one two three four five six, ये ईयर दे रखा है। और प्रॉफिट देखिए बी दस दस लाख रुपए, बीस लाख रुपए, तीस लाख रुपए, पैंतीस लाख रुपए और पैंतालीस लाख रुपए और साठ लाख रुपए। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर देखिए प्रॉफिट क्या हो रहा है, लगातार बढ़ रहा है। किसी भी साल प्रॉफिट कम हुआ है क्या? नहीं, लगातार प्रॉफिट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो जब ऐसी स्थिति होती है तो हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं इसमें अब जब इसमें एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे तो क्या देंगे, इसमें एवरेज प्रॉफिट दिखाएँगे तो भारित औसत लाभ विधि, भारित औसत लाभ विधि लागू है। मतलब क्या करेंगे, हम वेट देंगे, किसका वेट देंगे, ईयर का। इस ईयर का इस प्रॉफिट में क्या देंगे, वेट देंगे। इस ईयर का इस प्रॉफिट में क्या देंगे, वेट देंगे। इस ईयर का, इस ईयर का और इन सब ईयर का क्या करेंगे, उनके रिलेवेंट ईयर में क्या देंगे, वेट देंगे। मतलब दस इंटू वन जो हमारा आएगा एग्जाम्पल में, जैसे यहाँ पर क्या आएगा दस लाख रुपए ऐसे करके हम, और यहाँ पर क्या आएगा बीस लाख रुपए का प्रॉफिट है, वह ईयर कितना है, ईयर कौन सा है दूसरा, तो ये हम इसमें वेट दे देंगे तो चालीस लाख रुपए। इस प्रकार से हम वेटेड एवरेज करके क्या निकालेंगे, हमारा जो आएगा फिर वो टोटल वेट प्रॉफिट आएगा और इसको डिवाइड भी करेंगे इसके वेट से, तब हमारे पास जो प्रॉफिट आएगा उसको हम गुडविल कैलकुलेशन में लेंगे। तो ये केस नंबर कौन सा आया जिसमें प्रॉफिट क्या हो रहे हैं, प्रॉफिट बढ़ रहा है। इसमें क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, प्रॉफिट जो है वो बढ़ रहा है, तो भी इसमें वेट देंगे, ठीक है। प्रॉफिट क्या हो रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। केस नंबर टू लिखिए अब, case number two, case number two क्या बोल रहा है, केस नंबर टू अब देखिए, केस नंबर टू है, इसमें क्या है, ईयर है, इसमें ईयर दे रखे हैं, ईयर वन टू थ्री फोर और फाइव, ये ईयर दे रखे हैं और साथ में क्या दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है। प्रॉफिट कितना दे रखा है, तो देखिए पचास लाख का प्रॉफिट दे रखा था फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में क्या हो गया था, सेकेंड ईयर में चालीस लाख का प्रॉफिट हो गया, थर्ड ईयर में कितना प्रॉफिट हो गया, तीस लाख का प्रॉफिट हो गया, वो फोर्थ ईयर में क्या प्रॉफिट हो गया, दस लाख का प्रॉफिट हो गया, और फिफ्थ ईयर में प्रॉफिट कितना हो गया, दस लाख का प्रॉफिट हो गया, चौथे ईयर में बीस लाख का और फिर दस लाख का। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, एक कंस्टेंट दिख रहा है, मतलब कंस्टेंट का मतलब ये नहीं कि दस दस लाख का अंतर है, कंस्टेंट का मतलब यहाँ पर इससे लीजिए कि प्रॉफिट गिर रहा है, प्रॉफिट गिर रहा है, मतलब अगर ये तीस लाख की जगह यहाँ पैंतीस लाख भी होता, क्या होता है यहाँ पर तीस लाख की जगह अगर पैंतीस लाख भी होता, नहीं तो आप सोचे कि दस दस लाख से गिरे तभी लगता है, नहीं, अगर यहाँ मान लीजिए प्रॉफिट कितना होता, प्रॉफिट पैंतीस लाख होता तो चालीस से तो कम है ना, तो भी क्या होएगा, तो भी इस पर क्या लगेगी, भारित विधि लगेगी। भारित विधि का मतलब वही कि ईयर के साथ से उसका क्या कर दिया जाएगा, वेटेड एवरेज निकाला जाएगा। तो यहाँ पर भी क्या लगती है, वेटेड एवरेज से हम एवरेज प्रॉफिट निकालते हैं। ये कौन सा है, ये कौन सा एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल है प्रॉफिट जिसमें क्या हो रहा है, प्रॉफिट जिसमें क्या हो रहा है, कम हो रहा है, प्रॉफिट जिसमें कैसा हो रहा है, कम हो रहा है। बात समझ में आई? तो भारित लाभ विधि हम कब लगाते हैं। अब केस नंबर थ्री लिखिए, केस नंबर थ्री एक ही लेंगे और फिर इसके बाद आपका ये वेटेड एवरेज कॉस्ट का वेटेड एवरेज प्रॉफिट कब लिया जाता है, इसका भी आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। अब मान लीजिए ये एक और एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल में क्या हो रहा है, ईयर।
ईयर, ईयर क्या है, ईयर देखिए यहाँ से लेते हैं हम ईयर वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब आप सोचेंगे कि सर ये ऐसा क्यों लिया, क्योंकि देखिए क्या होगा, यहाँ पर प्रॉफिट दिया हुआ है, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है प्रॉफिट। पहले साल दस लाख रुपए का, दूसरे साल तीस लाख का, चौथे साल कितना, तीसरे साल कितना हो गया, तीसरे, दूसरे साल तीस लाख का, तीसरे साल बीस लाख का ही प्रॉफिट हुआ, और चौथे लाख का, चौथे साल फिर क्या हो गया, पच्चीस लाख का प्रॉफिट हो गया, पांचवें साल पैंतीस लाख का हो गया, और छठे लाख, छठे साल कितने साल का हो, छठे साल कितने का प्रॉफिट हुआ, चालीस लाख का। तो देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ तो रहा है, देखिए यहाँ पर क्या हुआ, प्रॉफिट बढ़ा, फिर क्या हुआ, प्रॉफिट नीचे गिरा, फिर प्रॉफिट क्या हुआ, बढ़ा। तो मतलब इसका ग्राफ बनाया जाए तो इस तरह से बनेगा और फिर ग्राफ हल्का सा गिरेगा, फिर उठेगा और फिर ये चलने लग जाएगा, इस तरह से प्रॉफिट बना है। तो अब इसमें क्या हो रहा है, देखिए कंस्टेंट नहीं है, मतलब प्रॉफिट बढ़ तो रहा है, पर क्या हुआ, यहाँ पर प्रॉफिट गिरा है और फिर वापस से उठा है। तो ये क्या हो जाएगा, अब इस ऐसे केस में हम क्या लगाएंगे, भारित विधि नहीं लगाएंगे। एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारित औसत लाभ विधि का उपयोग कहाँ किया जाता है, जब लगातार प्रॉफिट बढ़ रहा होता है, जब लगातार प्रॉफिट गिर रहा होता है, दोनों या ऐसा कुछ भी नहीं। तो समझ में आया। तो अब यहाँ पर हम भारित वो वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड से एवरेज प्रॉफिट नहीं निकालेंगे, वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड से एवरेज प्रॉफिट हम नहीं निकालेंगे। ये बात समझ में आ गई है ना। और वेटेड एवरेज प्रॉफिट से कैसे निकालते हैं ये मैंने आपको इस एग्जाम्पल में समझा दिया था, एक बार मैं वापस समझा देता हूँ, कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है अपन को, इसलिए मैं समझा ही देता हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए ईयर हमको क्या दे रखा है, उदाहरण के लिए पांच वर्षों का हमको क्या दे रखा है, पांच वर्षों का, एक मिनट, पांच वर्षों का हमें क्या दे रखा है, पांच वर्षों का हमें यहाँ पर लाभ दे रखा है साझेदारी फर्म का, कितना, तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार, साठ हजार, सत्तर हजार, ये हमको क्या दे रखा है, प्रॉफिट, ठीक है। तो अब हम क्या देखिए यहाँ पर देखने वाली बात क्या है, प्रॉफिट कितना है तीस, फिर क्या हो गया चालीस, फिर क्या हो गया पचास, फिर क्या हो गया साठ, और फिर क्या हो गया सत्तर। क्या एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है यहाँ पर, क्या एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है? हाँ बिल्कुल ट्रेंड फॉलो हो रहा है। प्रॉफिट कैसा बढ़ रहा है, प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है। तो हम क्या लगाएंगे, वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड लगाएंगे। क्या निकालने के लिए, एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए। क्या निकालने के लिए, एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए। ऐसा क्यों किया जाता है, तो मैंने आपको ये पिछली एग्जांपल पिछली क्लास में बताया था, मैं वापस से इसमें बता देता हूं कि देखिए ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि, इसको यही समझा देता हूं कि ऐसा इसलिए किया जाता है, इसका मतलब क्या होता है कि देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, इसको अभी मैं पहले सॉल्व करा देता हूँ, फिर ऐसा क्यों किया जाता है ये भी बता दूंगा। तो तीस, चालीस, पचास, साठ और सत्तर, तो ये क्या हो रहा है, ये प्रॉफिट बढ़ रहा है लगातार, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, हम क्या लगाएंगे, वेटेड एवरेज कॉस्ट से एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे। तो अब हम फटाफट से एवरेज प्रॉफिट निकाल लेते हैं। तो देखिए year one, year two, year three, year four और ईयर फाइव, ये हमारे टोटल ये ईयर हो गए। प्रॉफिट कितना है यहाँ का, तीस हजार रुपये, दूसरे साल का क्या है, चालीस हजार रुपये, और तीसरे साल का कितना है, पचास हजार रुपये, और चौथे साल का कितना है, चौथे साल का है साठ हजार रुपये। और जो पांचवें साल का है वो कितना है, सत्तर हजार रुपये। अब हम क्या करेंगे, अब इसका वेट देंगे। किसका वेट देंगे, इन ईयरों का वेट देंगे। किस पर वेट देंगे, प्रॉफिट पर वेट देंगे, प्रॉफिट पर वेट देंगे। किस पर वेट देंगे, हमारे प्रॉफिट पर वेट देंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वेट आ जाएगा ये, ठीक है। वेट किसका देंगे, इसका वेट देंगे। तो हमारा वेट क्या है, एक दो तीन चार और ये पांच। ये वेट क्या है, ये वेट और कुछ नहीं है, ये ईयर है, ये ईयर ही है कि इसका हम वेट देंगे, ठीक है। तो जैसे हम, मतलब ये ईयर ही है, यहाँ नहीं भी लिखते तो भी नहीं है, पर मेरे अंदर आपको समझाने के लिए दे दिया है यहाँ पर कि देखिए वेट भी हम किसका देते हैं, उस साल से रिलेवेंट साल का ही देते हैं, उस उस प्रॉफिट के रिलेवेंट साल प्रॉफिट का ही जो है हम वेट देते हैं, ईयर का ही। तो अब पहले साल हमारा वो क्या आएगा, तीस हजार रुपये। वेट देने के बाद अगर हम इंटू करेंगे तो कितना आएगा, तीस हजार रुपये। दूसरे साल कितना आएगा, चालीस हजार रुपये। रुकिए, चालीस हजार नहीं, दूसरे साल आएगा अस्सी हजार रुपये, क्योंकि चालीस हजार है और दो का इंटू कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, अस्सी हजार रुपये जो है वो आ जाएगा। तीसरे साल कितना होगा, तीसरे साल देखिए पचास हजार में कितने का इंटू करेंगे, कितने साल का वेट देने, तीन, तीसरे साल में आ रहा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डेढ़ लाख रुपए। और चौथे साल कितना आ जाएगा, चौथे साल देखिए छह चौक चौबीस, दो लाख चालीस हजार रुपए। और पांचवें साल कितना आ जाएगा, सत्तर हजार पे पांच का वेट दे देंगे तो सत्तर पंजे पैंतीस, तीन लाख पचास हजार रुपए, ठीक है। ये क्या हो गया, वेट हो गया। अब हम ये टोटल करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, वेटेड प्रॉफिट आ जाएगा। कैसा प्रॉफिट आ जाएगा, वेटेड प्रॉफिट, मतलब भारित लाभ, वेटेड प्रॉफिट। इनका टोटल जब हम करेंगे तो वो क्या आ जाएगा, वेटेड प्रॉफिट। और हमको क्या निकालना है, एवरेज प्रॉफिट। औसत लाभ विधि में हम क्या करते हैं, एवरेज निकालते हैं। ये बात तो आपको क्लियर है, ऊपर भी हमने देखा था कि हमने टोटल तीन सालों का प्रॉफिट लिया था। एक मिनट रुकिए, ये देखिए हमने पहले वाले एग्जांपल में भी क्या करा था, हम क्या लेते हैं एवरेज प्रॉफिट। तो हमने क्या करा था, ये टोटल लिया था, इसको तीन से डिवाइड करा था, तो जो हमारे पास ये आया था अड़तालीस हजार रुपये, ये क्या था हमारा एवरेज प्रॉफिट। तो अब यहाँ पर भी अभी हम क्या लेंगे, एवरेज प्रॉफिट ही लेंगे। देखिए अभी ये जो टोटल आएगा ये एवरेज है क्या, नहीं। एवरेज कब होगा, जब हम इसको डिवाइड करेंगे किससे, वे इसके ईयर के वेट से। तो टोटल कितना आ रहा है देखिए पंद्रह, इसका वेट से डिवाइड करेंगे, किससे डिवाइड करेंगे, वेट से, वेट के टोटल से। तो देखिए कितना है, एक और तीन, तीन, एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह। तो हमारा वेट कितना आ गया, वेट का टोटल, वेट का योग आ गया पंद्रह। और इधर का टोटल कर लीजिए फटाफट से, देखिए चार जीरो लगातार आ रहे हैं तो चार जीरो सबसे पहले ले लीजिए, एक दो तीन और चार। टोटल कर लीजिए पाँच पाँच दस, दस और तीन, रुकिए तीन और आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, सोलह और चार बीस, बीस और पाँच पच्चीस, पच्चीस का पाँच।
हाथ के आए दो, कितने हो गए? दो और एक तीन, तीन और दो पांच, पांच और तीन आठ, कितना हो गया हमारा? आठ लाख पचास हजार। आठ लाख पचास हजार ये क्या आ गया? भारित प्रॉफिट, मतलब कैसा प्रॉफिट? भारित प्रॉफिट। कैसा प्रॉफिट आया हमारा? भारित प्रॉफिट, मतलब वेटेड प्रॉफिट। अब हमको क्या निकालना है? एवरेज प्रॉफिट। तो ये भारित लाभ को चार लाख अस्सी हजार को हम पांच पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? एवरेज प्रॉफिट। तो एवरेज प्रॉफिट देखिए कितना आ गया हमारा, एवरेज प्रॉफिट आ गया छप्पन हजार छह सौ सड़सठ रुपए। ठीक है, अब हमको ख्याति का मूल्य निकालने के लिए वो दे ही देंगे, जैसे हमारे इस एग्जाम्पल में कितना दे दिया, तीन वर्षों का। तो तीन वर्षों का करा हमने जैसे ही इसमें इंटू, तो हमारे पास क्या आ गया? ख्याति का मूल्य, मतलब गुडविल की वैल्यू। गुडविल की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो बस तीन का इंटू करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? एक लाख सत्तर हजार। एक लाख सत्तर हजार क्या आ गई? हमारी गुडविल की वैल्यू आ गई। समझ में आई एवरेज प्रॉफिट मेथड? कोई डाउट एवरेज प्रॉफिट मेथड में? देखिए मैं इसलिए समझा रहा हूँ एक बार वापस से आपको कि इसमें से मुझे लग रहा है कि एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आपको पता होना चाहिए, तो ये मैंने बता दिया। तो ये एवरेज प्रॉफिट मेथड को मैं अब यहीं रोक देता हूँ अपने वीडियो को। क्यों? क्योंकि एवरेज प्रॉफिट मेथड को कभी आपको भविष्य में भी देखना रहे तो आप ये वीडियो खोल लेना और एवरेज प्रॉफिट से रिलेटेड अपने कंसेप्ट दूर कर लेना। वैसे मुझे उम्मीद होगी कि अब आपको अपनी क्लास को वीडियो क्लास देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप कर लेंगे। ये वापस से मैंने एग्जाम्पल सॉल्व कर दिया, ये एग्जाम्पल नोट कर लेना। नोट्स में एग्जाम्पल मैंने नोट नहीं किया था कि मैं आपको समझाते हुए नोट करवाऊंगा, इसलिए मैंने वहां पर सॉल्व नहीं किया था। ठीक है, समझ में आई? ये सारा एग्जाम्पल नोट कर लिया, ये ट्रेंड नोट कर लिया। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन इसी पे पूछ सकते हैं आपसे, यही क्वेश्चन इसी पे बेस्ड क्वेश्चन पूछ लेंगे वो कि कहना भारित औसत लाभ विधि कब लागू होगी, तो आपको ये पता होना चाहिए। बात समझ में आ गई? तो ये औसत लाभ विधि को मैं यहीं रोकता हूँ। इसके बाद मैं आपको क्या पढ़ा दूंगा, अधिलाभ विधि फटाफट से पढ़ा दूंगा, और इसके बाद मैं आपको क्या पढ़ा दूंगा, पूंजीकरण विधि पढ़ा फटाफट से पढ़ा दूंगा, मतलब जल्द से जल्द। ठीक है, अ, ये वर्ड है मेरा तो मैं उसे सुधार रहा हूँ। समझ में आई बात? तो ये हम जल्द से जल्द क्या करेंगे, इनके बाद वो दो वीडियो भी मैं आपको दे दूंगा। तो ये कंप्लीट हो गई हमारी साझेदारी। दस से बीस क्वेश्चन, बीस से बीस क्वेश्चन, बीस पच्चीस क्वेश्चन मैं लाऊंगा आपके लिए, ताकि आपका एक ओवरव्यू बन जाए प्रैक्टिस करने के लिए। क्वेश्चनों का mcq ले आऊंगा, बीस, बीस पच्चीस mcq से ज्यादा नहीं, पच्चीस mcq हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि हमारा टारगेट क्या है, सिलेबस कंप्लीट करना। सिलेबस आप जब mcq सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपने पढ़ा हुआ है तो आपसे बनेगा। एग्जाम में क्वेश्चन अलग नहीं आएंगे, कंसेप्ट अगर क्लियर है तो हम बना ले जाएंगे क्वेश्चन, ये बात ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो औसत लाभ विधि का ये वीडियो समाप्त होता है। मैं इस वीडियो को यहीं पर ही समाप्त करता हूँ। इसके बाद मैं आपके लिए लाऊंगा अधिलाभ विधि। ठीक है, ये वीडियो देखिए। अधिलाभ विधि में अगर आपको कोई डाउट हो, किसी को लग रहा हो कि अधिलाभ विधि सर डाउट है तो देख लीजिए, अधिलाभ विधि को देख लीजिए। उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो, अ, अधिलाभ विधि आपने पढ़ी और उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप वो मुझे शेयर कर सकते हैं। तो हम अभी वीडियो जब लाएंगे तो उसमें बना लेंगे। ओके, तो ये वीडियो यहीं तक है, तो वीडियो को यहीं पर ही मैं समाप्त करता हूँ। नमस्कार।